अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? ठीक ठाक हैं जनाब। आज का टॉपिक है हमारा माइक्रोसॉफ्ट Excel। आज हम माइक्रोसॉफ्ट Excel पढ़ेंगे और माइक्रोसॉफ्ट Excel में तीन टॉपिक्स हैं। सबसे पहले हमें Covered करना है, सबसे पहले Covered करना है जनाब Overview of माइक्रोसॉफ्ट Excel, यानी माइक्रोसॉफ्ट की इंट्रोडक्शन क्या होती है उसके पूरे बारे में पूरा Overview देखेंगे। सेकंड सेक्शन में देखेंगे हम जनाब to get familiarize with MS Excel to the prepare spreadsheet for different application function, कि किस तरह से माइक्रोसॉफ्ट Excel में हम एक स्प्रेडशीट क्रिएट कर सकते हैं विद डिफरेंट एप्लीकेशन फंक्शन से, तो वो हम देखेंगे। और थर्ड में जनाब सेकंड सेक्शन के अंदर हम देखेंगे कि design a marksheet on MS Excel, एक Marksheet हम डिजाइन करेंगे और उसके अंदर इंक्लूड हमने कौन-कौन से फंक्शन यूज करने हैं, हमने Total करना है उसमें Percentage, और हम क्रिएट निकालना सीखेंगे। तो सबसे पहले हम बात करेंगे जनाब Overview of माइक्रोसॉफ्ट Excel के बारे में कि Overview माइक्रोसॉफ्ट Excel क्या है। हम आगे चलते हैं सर, सबसे पहले इंट्रोडक्शन देख लेते हैं कि माइक्रोसॉफ्ट Excel की इंट्रोडक्शन क्या है। देखिए यहाँ पे इंट्रोडक्शन मैंने क्या लिखा है कि Microsoft Excel is a spreadsheet program including in the Microsoft Office suite of application. देखिए माइक्रोसॉफ्ट Excel एक स्प्रेडशीट प्रोग्राम है। स्प्रेडशीट का मतलब क्या होता है, देखिए ऑफिस वगैरह में आप कहीं पे भी जाते हैं तो माइक्रोसॉफ्ट Excel एक कैलकुलेशन करने वाला सॉफ्टवेयर है। अगर आप जैसे ऑफिस में जाते हैं इंटरव्यू के लिए, अगर आपसे कोई पूछ लेता है कि भाई आप भले से Excel में बहुत अच्छा काम करने जाते हैं, बहुत अच्छे, बहुत एक्सपर्ट है, लेकिन आपको ये नहीं पता कि ऑफिस में माइक्रोसॉफ्ट Excel को हम स्प्रेडशीट कहते हैं। आपसे इंटरव्यू लेने वाला पूछता है कि भाई आपको स्प्रेडशीट पे काम करना आता है, आप कंफ्यूज होगा, नहीं सर स्प्रेडशीट सॉफ्टवेयर तो मैंने कभी भी यूज नहीं किया। तो बोले आर यू श्योर कि आपने स्प्रेडशीट पे काम नहीं किया है? जनाब माइक्रोसॉफ्ट Excel को ही हम स्प्रेडशीट सॉफ्टवेयर कहते हैं। याद रखिएगा माइक्रोसॉफ्ट Excel का नाम ऑफिस में स्प्रेडशीट है। तो फिर Microsoft Excel is an spreadsheet program, spreadsheet program है including in the Microsoft Office suite of application. ये एक एप्लीकेशन प्रोग्राम है और माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस में के शामिल है, माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस का फैमिली मेंबर है। स्प्रेडशीट प्रेजेंट टेबल, स्प्रेडशीट के अंदर आप टेबल प्रेजेंट है ऑफ वैल्यू अरेंज, बहुत सारे वैल्यू को आप रोज एंड कॉलम के अंदर अरेंज कर सकते हैं, जैसे लिखा arrange in rows and column that can be manipulated mathematically using both basic and complex arithmetic operation and function. तो इसमें क्या हुआ है कि रोज एंड कॉलम में डिफरेंट आप वैल्यू को इनपुट करके मैनिपुलेट कर सकते हैं एक अर्थमेटिक ऑपरेशन में। अर्थमेटिक यानी कि आप plus minus multiplication divided remainder लगा सकते हैं, उसका फॉर्मूला लगा सकते हैं। इसके अलावा डिफरेंट फंक्शंस के थ्रू आप एक शीट क्रिएट कर सकते हैं, जो मैं आज करना बताऊंगा। एक ये तो Excel शीट की डेफिनेशन एक हो गई। एक डेफिनेशन मैं आपको बता देता हूँ बहुत ही सिंपल सा कि वर्बल है कि Microsoft Excel is an spreadsheet software, it is a family members of MS Office package software company के माइक्रोसॉफ्ट Excel Excel जो एक spreadsheet software, it is a family members of family members Microsoft Office में इंक्लूड है। This MS, MS Excel is a spreadsheet software. It is a family members of MS Office. Excel software. It is used to all types of calculation software. जितने भी कैलकुलेशन से रिलेटेड वर्किंग होती है वो हम तमाम माइक्रोसॉफ्ट Excel के अंदर करते हैं। कैलकुलेशन से मुराद क्या है कि ऑफिस वगैरह में जितने भी अकाउंट्स के काम होते हैं, बैंक्स में, ऑफिस में अकाउंट्स के जितने भी काम होते हैं, चाहे एजुकेशन साइड में चले जाएं, वहाँ पे मार्कशीट वगैरह क्रिएट होती है, अटेंडेंस शीट क्रिएट होती है, एक ऑफिस में, एक ऑफिस के अंदर सैलरी शीट क्रिएट होती है, स्टॉक शीट क्रिएट होती है, इनवॉइसेस बनती है, बैंक रिकंसिलेशन वगैरह बनती है। ये तमाम शीट जो होती है वो माइक्रोसॉफ्ट Excel में ही बनती है। ठीक है, क्लियर होगी जनाब। आ, अब एक्सटेंशन फाइल के ये तो हम हमने माइक्रोसॉफ्ट Excel की डेफिनेशन हमने पढ़ ली। ठीक है, क्या होती है माइक्रोसॉफ्ट Excel? एक कैलकुलेशन करने वाला सॉफ्टवेयर होता है। ठीक है, जितने भी अकाउंट्स रिलेटेड काम होते हैं, जितनी भी शीटें वगैरह अकाउंट्स रिलेटेड बनती है, वो तमाम माइक्रोसॉफ्ट Excel में हम बनाते हैं। इसके अलावा मैं Excel के अंदर जनाब आली आपको कोशिश करूंगा प्रोजेक्ट टू प्रोजेक्ट मैं आपको एग्जांपल देकर समझाने की कोशिश करूंगा। जैसा शीट बना लिया, उसके ऊपर डिफरेंट इसके माइक्रोसॉफ्ट के ऑप्शन हो वो किस तरह से यूज होंगे वो आपको समझाने की कोशिश करूंगा। और एडवांस लेवल पे ही माइक्रोसॉफ्ट Excel मैं आपको सिखाऊंगा। माइक्रोसॉफ्ट Excel के अंदर मैं एक डैशबोर्ड बनाना सीखेंगे। डैशबोर्ड बेसिकली क्या होता है, आपने क्रिकेट वगैरह तो देखी होगी ना, तो क्रिकेट में एक बैट्समैन की पूरा ग्राफ चार्ट बना हुआ होता है कि उसने क्या कितने रन्स बनाए, ठीक है, लेफ्ट साइड पे कितने स्कोर किए, तमाम चीजें, यानी वो उसको हम कहते हैं डैशबोर्ड। इस तरह डैशबोर्ड आप अपने थीसिस वगैरह में भी किस तरह क्रिएट करते हैं, तो वो सब के भी इंशाल्लाह विद प्रोजेक्ट्स मैं आपको माइक्रोसॉफ्ट Excel में इन डिटेल समझाने की कोशिश करूंगा। इसके बाद आ, सबसे बाद माइक्रोसॉफ्ट Excel की एक्सटेंशन फाइल क्या होती है। एक्सटेंशन फाइल से मुराद जनाब, जैसे मैंने आपको वर्ड पे बताया था कि अगर पूरे कंप्यूटर में डॉट डॉक्स की फाइल कहीं पे भी आपको नजर आएंगी तो वो वर्ड की फाइल को रिप्रेजेंट करती है, पीपीटी नजर आएंगी तो वो Excel को, आ, वो पावर पॉइंट को रिप्रेजेंट करती है। इसी तरह डॉट एक्सएलएस की फाइल पूरे कंप्यूटर में आपको जहां पे भी नजर आएगी वो Excel की फाइल होगी। जब आप माइक्रोसॉफ्ट Excel की फाइल को आप सेव करेंगे तो ये किसमें कन्वर्ट हो जाती है, डॉट एक्सएलएस फाइल में। तो माइक्रोसॉफ्ट Excel की जो एक्सटेंशन फाइल होती है वो होती है डॉट एक्सएलएस। आगे बढ़ते हैं जनाब, history of Microsoft, history of MS Excel calculation software. कब इंट्रोड्यूस करवाया गया ये कैलकुलेशन सॉफ्टवेयर का कॉन्सेप्ट? जनाब आपको पता है माइक्रोसॉफ्ट क्रिएट हुई 1980s में, यानी बिल गेट्स ने 1980s में माइक्रोसॉफ्ट क्रिएट किया। माइक्रोसॉफ्ट Excel में उस वक्त क्योंकि ग्राफिकल कोई भी सॉफ्टवेयर ना, अभी तो हम ग्राफिकल एनवायरनमेंट पे काम करें ना, विंडोज के ऊपर काम करें, उस वक्त ग्राफिकल एनवायरनमेंट नहीं था। उस वक्त डॉस एक ऑपरेटिंग सिस्टम होता था और उसके ऊपर जो भी हम काम करते थे लिख कर करते थे, थ्रू द कमांड लिखते थे, वो कमांड के थ्रू चलता था। अगर आपको कमांड आती है तो आप ऑपरेटिंग सिस्टम यूज कर सकते हैं, अदरवाइज आप ऑपरेटिंग सिस्टम यूज नहीं कर सकते। तो 1982 में इसका कॉन्सेप्ट, कैलकुलेशन सॉफ्टवेयर का कॉन्सेप्ट इंट्रोड्यूस करवाया गया जनाब 1982 में। ठीक है, Microsoft Excel has been around since 1982 में। First introduce as a multiplication, पहला मल्टीप्लिकेशन का कॉन्सेप्ट इंट्रोड्यूस 1982 में करवाया गया। ए वेरी पॉपुलर सीएम यानी कि control program for micro computer बहुत आ, क्या था? वेरी पॉपुलर माइक्रो कंप्यूटर का ये प्रोग्राम था, ठीक है। But loss the properly on micro M S DOS system. देखिए मैं आपको यहाँ पे बता दूं, 1982 के अंदर जब डॉक्यूमेंटेशन से रिलेटेड काम करते थे डॉस में, तो उस वक्त उस वक्त डॉक्यूमेंटेशन से रिलेटेड जो हम काम जिस सॉफ्टवेयर पे करते थे वो होता था वर्ड स्टार। वर्ड स्टार पे हम डॉक्यूमेंटेशन करते थे, लेकिन कैलकुलेशन के लिए उस वक्त जो सॉफ्टवेयर बनाया गया था वो बनाया गया था जनाब लोटस। एम एस डॉस के ऊपर जो उस, उस वक्त सॉफ्टवेयर बनाया गया था वो था लोटस 123, ठीक है। उस वक्त जो हम काम करते थे, यानी पूरी कैलकुलेशन सेट जितना भी काम करते थे वो डॉस एनवायरनमेंट पे वो बनाया गया था लोटस 123, ठीक है। लोटस 123 क्रिएट किया गया था 1987 से लेकर 1988 के दरमियान लोटस 123 को क्रिएट किया गया था। इसके अलावा और भी बहुत सारे इमर्जिंग कैलकुलेशन सॉफ्टवेयर थे, जैसे थे कुरत प्रो, ये सॉफ्टवेयर थे, लेकिन उस वक्त जो सबसे ज्यादा फेमस 1987 से लेके नाइनटी नाइनटीज तक जो सबसे ज्यादा फेमस सॉफ्टवेयर जो उस वक्त डॉस एनवायरनमेंट पे कैलकुलेशन से रिलेटेड चलता था वो जनाब लोटस 123 ही था। तो ये हिस्ट्री है। नाइनटीन नाइनटीज में जब माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस बनाया गया तो उस वक्त फिर डॉस ग्राफिक्स एनवायरनमेंट के लिए फिर माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस क्रिएट किया गया, तो उसके अंदर फिर अ, उन्होंने लोटस को एडवांस करके फिर माइक्रोसॉफ्ट Excel को क्रिएट कर लिया। और उस वक्त जब फर्स्ट माइक्रोसॉफ्ट Excel क्रिएट किया गया 90, यहाँ पे मैं आपको दिखा रहा हूँ जो मैंने हाईलाइट कर रहा हूँ, जो फॉर द डॉस के लिए बनाया गया, जो 1990s में जो माइक्रोसॉफ्ट Excel बनाया गया उसका जो फर्स्ट वर्जन था वो 2.0 था। उसके बाद डिफरेंट वर्जन आते गए, आज हम वर्जन के ऊपर पढ़ ले वो 2010 है, ठीक है। तो ये जनाब हिस्ट्री थी माइक्रोसॉफ्ट Excel की कि माइक्रोसॉफ्ट Excel से पहले माइक्रोसॉफ्ट Excel से पहले कैलकुलेशन सॉफ्टवेयर का कॉन्सेप्ट कब इंट्रोड्यूस करवाया गया था 1982 में, और जो इंट्रोड्यूस करवाया गया था वो उस सॉफ्टवेयर का नाम था लोटस 123, जो कि डॉस एनवायरनमेंट के ऊपर चलता था। फिर 1990 में जब माइक्रोसॉफ्ट ने एमएस ऑफिस इंट्रोड्यूस करवाया तो लोटस को अपग्रेड करके उन्होंने माइक्रोसॉफ्ट Excel बना दिया, ठीक है। अब आते हैं हम जनाब अली कि हाउ टू लोड माइक्रोसॉफ्ट। अब हम देखते हैं कि how to load Microsoft Excel के माइक्रोसॉफ्ट Excel को लोड किस तरह करेंगे। तो सिंपल है कि आपने कीबोर्ड से प्रेस करना है, press shortcut key window plus R, आपने विंडोज प्लस आर जैसे ही करेंगे तो आपके सामने ये रन का डायलॉग बॉक्स आ जाएगा, ठीक है। आपके सामने रन का डायलॉग बॉक्स, और आपने सिंपल इसको Excel लिखना है, ओके कर देना है, आपका Excel लोड हो जाएगा, ठीक है।
जैसे ही आपका Excel लोड होगा उसके बाद आपने जनाब आपके सामने ये एनवायरनमेंट आ जाएगा, ये माइक्रोसॉफ्ट Excel का इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। इस इंटरफेस में मैं इन शॉर्ट आपको समझा देता हूँ, फिर इसको इंटरफेस को ओपन करके भी हम देखेंगे। तो इसमें सबसे पहले जो आपके सामने ये नजर आ रहा है बुक जिसमें लिखा हुआ है माइक्रोसॉफ्ट Excel, इसको हम कहते हैं जनाब टाइटल बार। ये नजर आ रहा है आपको टाइटल बार कि ये आप किस सॉफ्टवेयर के ऊपर काम कर रहे हैं, ये टाइटल बार। यहाँ पे जो ये वन टू थ्री फोर ये जनाब कहलाते हैं कॉलम्स, जिसको मैं हाईलाइट कर रहा हूँ, ये कॉलम्स कहलाते हैं, ठीक है। जो वर्टिकल में ये स्ट्रीट होते हैं one two three four five six, ये कॉलम्स कहलाते हैं, ठीक है। ये फॉर्मूला बार है जो नजर आ रहा है इस जगह पे आपको यहाँ पे हाईलाइट हो रहा है, ये फॉर्मूला बार कहता है। ये रिबन्स होता है, ज्यादातर इतना ज्यादा नहीं। ये क्विक टूल बार जो ये नजर आ रहा है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे जो मेन इंपॉर्टेंट टूल्स है वो मैं आपको बताते हैं। ये जनाब रोस कहलाते हैं, ठीक है। ये नीचे आपके सामने, ठीक है, वर्कबुक शीट नेविगेशन कहलाती है, ये वर्कशीट कहलाती है, ये इसके स्टेटस बार कहलाते हैं, ठीक है। ये टैब पेज व्यू कहलाती है, ठीक है। ये स्क्रॉल बार कहते हैं, यानी पेज को लेफ्ट राइट करने के लिए। ये ये स्क्रॉल बार, ये हॉरिजॉन्टल स्क्रॉल बार यानी लेफ्ट टू राइट कर सकते हैं, और ये अप एंड डाउन करने के लिए आप कौन सा यूज करते हैं, वर्टिकल स्क्रॉल बार, ठीक है जनाब। ये अच्छा, यहाँ पे मैं थोड़ी सी चीज बना दूं कि माइक्रोसॉफ्ट Excel में फाइल को कहते हैं हम वर्कबुक्स। क्या कहलाती है माइक्रोसॉफ्ट Excel में जो हमारी फाइल होती है वो वर्कबुक्स कहलाती है, और वर्कबुक के अंदर जो एक सिंगल शीट्स होती है, यानी कि सिंगल शीट को हम कहते हैं वर्कशीट। क्या कहते हैं हम, वर्कशीट। अब आगे बढ़ते हैं जनाब कि सबसे पहले जैसे मैंने आपको बताया कि माइक्रोसॉफ्ट Excel में एक सिंग, सिंगल पेज को हम कहते हैं वर्कशीट, वर्कबुक्स, और वर्कबुक्स के अंदर जो एक सिंगल शीट होती है उसको हम कहते हैं वर्कशीट, ठीक है। अब Excel में एक वक्त में कितने वर्कबुक्स के ऊपर आप काम कर सकते हैं, यहाँ मैंने लिखा है Excel में एक वर्कबुक में आप 256 वर्कबुक्स के ऊपर आप काम कर सकते हैं। कितने वर्कबुक्स पे काम कर सकते हैं, 256 वर्कबुक पे आप काम कर सकते हैं। और उस एक वर्कबुक के अंदर जो शीट होती है, यानी कि एक वर्क एक सिंगल शीट जो होती है, तो उसके अंदर एक वक्त में कितनी आप, सॉरी, एक वक्त में आप कितनी वर्कशीट पे काम कर सकते हैं, 256 वर्कशीट पे काम कर सकते हैं। और सिंगल पेज जो होती है जिसको हम वर्कबुक्स कहते हैं वो 255 के ऊपर आप कर सकते हैं। तो Total वर्कशीट होती है 256 MS Excel में और वर्कबुक्स होते हैं 255। मैं दोबारा बताता हूँ कि माइक्रोसॉफ्ट Excel में जो एक सिंगल पेज होता है, जो फाइल कहलाती है वो हमारी वर्कबुक्स कहलाती है, और फाइल के अंदर जो एक सिंगल शीट होती है वो वर्कशीट कहलाती है। Total वर्कशीट हमारे पेज में 256 होती है और, और जो हमारी फाइल होती है वह जिसको हम वर्कबुक्स में वो Total होती है 255। Total रॉज यानी रॉज किसके होते हैं, जैसे जो हॉरिजॉन्टली इस तरह से बने हुए होते हैं, आपने देखा होगा इस तरह से जो होते हैं ये रॉज, ठीक है, और ये होते हैं जनाब कॉलम्स, ठीक है। तो Excel में रॉ किस तरह से रिप्रेजेंट होती है, Excel में रॉ इस तरह से रिप्रेजेंट होती है, वन टू थ्री इस तरह से रॉ रिप्रेजेंट हुई हुई होती है। तो एक्सेल में टोटल रॉज कितने होते हैं? दस लाख अड़तालीस हजार पाँच सौ छिहत्तर रॉज होते हैं। कितने रॉज होते हैं एक्सेल में टोटल? याद रखिएगा दस हजार अड़तालीस हजार पाँच सौ छिहत्तर रॉज होते हैं। अच्छा, कॉलम किस तरह से रिप्रेजेंट होती है? कॉलम इस तरह से रिप्रेजेंट होती है, ए बी सी, इसी तरह इस तरह से रिप्रेजेंट होती है, डी इस तरह से। तो इस तरह ए बी सी डी करके टोटल जो कॉलम्स होते हैं इसके अंदर वो होते हैं जनाब एक्स एफ डी। कितने होते हैं कॉलम होते हैं? एक्स एफ डी, जिसको अगर आप नंबर में कन्वर्ट करेंगे तो वो होते हैं सोलह हजार तीन सौ चौरासी। अच्छा, अब एक्सेल के अंदर सेल कितने होते हैं? Total सेल, यहाँ पे मैंने टोटल सेल नहीं लिखा, मुझे लिखना चाहिए था। एक्सेल के अंदर टोटल सेल कितने होते हैं अभी मैं बता देता हूँ। इसका सिंपल सा है कि एक्सेल में टोटल सेल कितने होते हैं जनाब। अब ये सेल क्या होता है, सेल किसे कहते हैं? देखिए ये तो जनाब पूरा रॉ चल रहा है ना, ये पूरा रॉ चल रहा है और ये पूरा कॉलम चल रहा है। तो रॉज एंड कॉलम मिलके जनाब ये जो छोटा सा बॉक्स होता है इसको हम सेल कहते हैं। तो एक्सेल में टोटल सेल कहते हैं। तो इसका सिंपल सा हल है, अगर आपसे कोई पूछे कि टोटल सेल एक्सेल में कितने होते हैं तो आप इजी टू शो आपने उसको सिंपल करना है कि भाई रॉज एंड कॉलम मिलकर सेल बनाते हैं, तो रॉ को ठीक है आप मल्टीप्लाई कर दो, ठीक है रॉ को मल्टीप्लाई कर दो आप कॉलम से, ठीक है, जो भी इसका इक्वल आंसर आएगा वो हमारा टोटल सेल होता है, ठीक है। रॉज एंड कॉलम को मल्टीप्लाई करेंगे तो टोटल सेल आपके सामने आ जाएगा। फिर उसके बाद यहाँ पे शॉर्टकट की मैंने एक बताई भी एफ टू सेलेक्टिंग, ये जब हम ये एक्सेल के अंदर एंटर होंगे तो फिर मैं ये सारी चीजें भी आपको करके दिखाऊंगा कि कितने सेल होते हैं, वर्कबुक किसे कहते हैं। अभी एनवायरनमेंट में मैंने इंटरफेस तो आपको बता दिया, लेकिन जब मैं एक्सेल के अंदर आऊंगा, इंटर होऊंगा, जब लोड करूंगा प्रैक्टिकली, अभी तो मैं ओवरव्यू बता रहा हूँ, इंट्रोडक्शन, जब उसके अंदर इंटर होऊंगा तो फिर ये सारी चीजें मैं आपको इन डिटेल बताऊंगा। फिर आगे चलते हैं जनाब, फिर हम लेफ्ट, लेफ्ट टास्क में क्या करेंगे। लेफ्ट टास्क में जैसे हमें आज का जो लेफ्ट टास्क है हमारा सेकंड सेशन के अंदर, वो हम करेंगे design a marksheet on MS Excel including, हम एक Mark Sheet बनाएंगे, उसके अंदर Total, Percentage, Grade और मार्क्स का फॉर्मूला लगाएंगे। तो उसमें इंशाल्लाह डिटेल में हम देखेंगे। तो हम वापस आते हैं जनाब, हम वापस आते हैं अपनी शीट के ऊपर, ठीक है। Overview of Microsoft Excel देख लिया, अब हम देखेंगे टू गेट familiarize विद, अब हम सेकंड टॉपिक की तरफ जा रहे हैं। फर्स्ट टॉपिक हमने पढ़ लिया Overview ऑफ माइक्रोसॉफ्ट Excel, अब हम जनाब इस सेकंड टॉपिक के ऊपर जा रहे हैं हमारे फर्स्ट सेशन में, to get familiarize with Microsoft Excel to prepare spreadsheet for the different application. तो how to load Microsoft Excel, उसके अंदर फिर मैं आपको माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल के बारे में इन डिटेल सारी चीजें बताता हूँ। कि सबसे पहले मैंने आपको क्या बताया था कि माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल लोड करने के लिए जनाब आपने प्रेस क्या करना है, प्रेस शॉर्टकट की कीबोर्ड से क्या करना है, विंडो प्लस आर। तो विंडो प्लस आर आप जैसे ही दबाएंगे यहाँ पे, तो यहाँ देखिए आपके सामने ये रन का डायलॉग बॉक्स आ गया। आपने सिंपल कुछ भी नहीं करना है, यहाँ पे सिंपल Excel लिखना है और यहाँ से ओके कर देना है, माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस लोड हो जाएगा। एक तो तरीकेकार ये होता है जो मैंने लिखा, दूसरा तरीकेकार ये होता है कि आपने यहाँ विंडो पे जाना है, विंडो पे जाके यहाँ पे ऑल प्रोग्राम को क्लिक करना है, यहाँ से नीचे आना है, नीचे आके ठीक है आपके सामने माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस का की फाइल आज ये नजर आ रहा है, माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस, सॉरी ये माइक्रोसॉफ्ट मनीग्राम खुल के ये माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस के अंदर जाएंगे, यहाँ से आप क्लिक कर दें तो माइक्रोसॉफ्ट Excel लोड हो जाएगा, तो माइक्रोसॉफ्ट Excel 2010। और तीसरा तरीका क्या है कि आपने यहीं पे सर्च कर देना है, Excel लिख देना है, तो यहाँ पर आपके सामने माइक्रोसॉफ्ट Excel आ जाएगा। सिंपल आपने क्लिक करना है। ये जनाब माइक्रोसॉफ्ट का इंटरफेस होता है। यहाँ से मैं थोड़ा सा इसको बड़ा कर लेता हूँ ताकि आपको और अच्छी तरह से मैं इसको समझा सकूँ। ठीक है, कम टू द पॉइंट जनाब, इसके अंदर मैं आपको फिर बता दूं, ये जो रिबन चल रही है ऊपर वाली, जिसके ऊपर मेरा भी कर्सर है, जिसमें लिखा हुआ है माइक्रोसॉफ्ट Excel, ये टाइटल बार कहलाता है, ये हमारा मेन्यू बार है, ठीक है ना, फाइल, इंसर्ट, ये डिफरेंट मेन्यूज है। इंशाल्लाह हम सारे मेन्यूज के सारे मेन मेन ऑप्शंस को जो एडवांस लेवल में एक ऑफिस में यूज होते हैं, मैं सारी चीजें आपको होम के अंदर जो मेन इंपॉर्टेंट इंसर्ट में, पेज लेआउट में, फॉर्मूला में, डेटा में, रिकवरी में, व्यू में, सब वन बाय वन इंशाल्लाह बताऊंगा। विद मैं बताऊंगा आपको, मैं डिफरेंट प्रोजेक्ट्स की एग्जांपल दूंगा, उसके ऊपर इंशाल्लाह आपको बताने की कोशिश करूंगा। तो ये मेन्यूज बार होते हैं जनाब, ये जो ऊपर वाला नजर आ रहा है बी आई यू, उसके ऊपर टेक्स्ट वगैरह, ये आपके स्टैंडर्ड टूल बार मेन्यू, और नीचे वाले जिसमें बी आई यू ये सब चीज लिखे हैं, ये फॉर्मेटिंग टूल बार मेन्यू कहलाता है। ये आपका फॉर्मूला बार, यानी जो भी फॉर्मूला लिखते हैं वो फॉर्मूला बार यहाँ शो होता है। ये आपको बताता है कि आप इस वक्त किस सेल पे हैं, किस रो पे हैं, यहाँ पे आपको इंडिकेट करता है, ठीक है। अब मैं आपको मेन चीज बता देता हूँ। अच्छा, मैं आपको क्या होता है Excel में, जैसे मैंने अभी आपको बताया था, Excel में फाइल को जो हम वर्कबुक्स कहते हैं और फाइल के अंदर जो एक सिंगल शीट होती है उसको हम वर्कशीट। तो ये आपके पास एक वर्कबुक्स खुला हुआ है, इस वर्कबुक्स के अंदर ये जो एक नजर आ रहा है शीट, इसको हम वर्कशीट कहते हैं। Total वर्कबुक जो एक वक्त में आप जिस कितने वर्कबुक्स पे आप काम कर सकते हैं, 255 वर्कबुक्स पे काम कर सकते हैं। और ये जो शीट नजर आ रही है 1 2 3 शीट, ये आप 256 वर्कशीट के ऊपर काम कर सकते हैं, इसको हम वर्कशीट कहते हैं, ठीक है। अब Excel में रॉस कौन से होते हैं जनाब, ये जो 1 2 3 नजर आ रहा है ये आपके रॉस कहलाते हैं, ठीक है। और ये जो नजर ए बी सी डी लिखा हुआ है ये आपके कॉलम्स कहलाते हैं। तो जैसे मैंने आपको बताया कि Excel में कितने रॉज होते हैं, तो सबसे पहले अगर आप, अच्छा ये नजर आ रहा है आपको, ये जो मैं ब्लैक ब्लैक सा दिख रहा है कि मैं जहाँ क्लिक करता हूँ वो उस कॉलम्स को, उस रॉ को हाईलाइट, ये सेल पॉइंटर कहलाता है। क्या कहलाता है माइक्रोसॉफ्ट Excel में? Cell pointer. सेल पॉइंटर का काम क्या होता है, वो इंडिकेट कर देता है कि अब इस वक्त आप किस कॉलम पे, जैसे मैं ई के कॉलम पे और 5 पे, तो यहाँ पे सेलिंग एड्रेस क्या शो कर रहा है, ई फाइव, ठीक है। तो ये सेल पॉइंटर का काम। अब सबसे पहले हम देखते हैं Excel में कितने रोज होते हैं। देखिए अगर आप चेक करना चाहते हैं तो अगर आप डाउन एरो की दबाएंगे तो बहुत टाइम लग जाएगा, क्योंकि दस लाख अड़तालीस हज़ार पाँच सौ छिहत्तर रोज। तो इसका सिंपल सा तरीका मैंने अपने प्रेजेंटेशन में लिख रखा है, मैं दिखा देता हूँ आपको कि मैंने प्रेजेंटेशन में क्या लिख रखा है। यहाँ पे देखें कि Excel में Total रोज अगर आपको चेक करनी है तो कंट्रोल दबा के डाउन एरो की करेंगे तो go to the last row पे चले जाएंगे, और वापस आपको फर्स्ट रो पे आना है तो कंट्रोल दबा के अप एरो की करेंगे ना go to the first row. तो किस तरह से करेंगे जनाब वो चेक कर लेते हैं, वो बता देता हूँ। जैसे अब ये आपका है यहाँ पे फर्स्ट रो पे, किसी भी रो पे, तो कंट्रोल दबा के डाउन एरो की प्रेस करेंगे तो लास्ट रो पे आ जाएंगे। लास्ट रो पे कितने कॉलम्स है आपके पास, दस लाख अड़तालीस हजार पाँच सौ छिहत्तर आपके पास रोज है। अब आपने वापस आना है तो कंट्रोल दबा के अप एरो की, तो up and down rows check करने के लिए हम करते हैं डाउन, सबसे लास्ट रो पे चला जाएगा, अब सबसे फर्स्ट रो पे। अब आपने कॉलम चेक करना है कि ए बी सी इस तरह से कॉलम है, तो जैसे मैंने एक्स एफ डी, तो ए टू जेड कितने अल्फाबेट्स होते हैं 26, तो 26 के बाद होता है डबल ए डबल बी इस तरह से। तो एक्स एफ डी करके अगर आप चेक करना चाहते हैं कि कितने कॉलम्स है तो कंट्रोल इस तरह से आप करेंगे, राइट एरो की दबाएंगे और लेफ्ट एरो की दबाएंगे तो बैक आ जाएंगे, यानी ए के बाद बी पे जाना है तो राइट एरो की, और बैक आना है ई से डी ई पे जाना है बैक, तो उसके लिए आप लेफ्ट एरो की दबाएंगे, ठीक है। अगर आपने लास्ट एरो पे जाना है तो कंट्रोल दबा के राइट एरो की प्रेस करेंगे तो यहाँ पे देखें एक्स एफ डी, ठीक है। एक्स एफ डी में मैंने आपको बताया था कितने कॉलम्स होते हैं। एक्स एफ डी में जनाब Total आपके पास कॉलम कितने होते हैं, तीन सौ सोलह हजार तीन सौ चौरासी कॉलम्स होते हैं। यहाँ पे देखें एक्स एफ डी, यहाँ पे मैंने लिख रखा है, ये मैं फाइल भी आपसे शेयर कर दूंगा कि सोलह हजार तीन सौ चौरासी कॉलम्स होते हैं, ठीक है। अब आपने वापस एक्स एफ डी से अगर अच्छा वापस आना है तो कंट्रोल दबा के लेफ्ट एरो की दबाएंगे। अगर अब आप चाहते हैं कि यहाँ ए बी सी की जगह आपको नजर आएगा तीन सौ कॉलम की ए बी सी की जगह यहाँ नंबर आए कि वन का कॉलम, टू का कॉलम, थ्री का कॉलम, तो उसको अगर आपने शो करना है तो सिंपल है, आप फाइल की मेन्यू पे क्लिक कीजिए, आपने ऑप्शन पे जाना है, ऑप्शन पे जाके यहाँ से आपने फॉर्मूले पे जाना है, फॉर्मूले पे जाके अब ये आपके सामने क्या आ गया कि वर्किंग विद फार्मूला, इसके ऊपर आके आर सी यानी rows and column reference style आपने इसको चेक लगा देना और आपने ओके कर देना। जैसे ही आप ओके करेंगे तो यहाँ पे देखें ये वन टू थ्री आपके पास शो हो रहा है कॉलम्स, ये वन का कॉलम, ये टू का कॉलम, आप कंट्रोल दबा के राइट करें, ये ले, ये देखें सोलह हजार तीन सौ चौरासी कॉलम आपके सामने शो हो रहे हैं। लेफ्ट दबाएंगे तो आप वापस आ जाएंगे। अब वापस इसको वैसे ही लेकर आना है तो दोबारा आप फाइल पे जाइए, ऑप्शन पे जाइए, ठीक है, ऑप्शन पे जाके आप फॉर्मूला फॉर्मूले पे जाइए, फॉर्मूले पे जाके वर्किंग विद फार्मूलाज पे जाके आर सी, आर वन और सी वन से चेक हटा के ओके कर दीजिए, वापस ए आ जाएगा। तो ये था जनाब हमारा सेकंड ऑप्शन। अच्छा एक चीज और मैं आपको बता दूं, जैसे मिसाल के तौर पे अब Total सेल कितने होते हैं, Total सेल तो मैंने आपको क्या बताया था कि रोज एंड कॉलम्स को आप मल्टीप्लाई करेंगे तो Total सेल आपके सामने आ जाएगा, ठीक है, क्लियर। उसके बाद ये रहा आपका स्क्रॉल बार, ठीक है, ये टॉप टू डाउन, ठीक है, और ये हॉरिजॉन्टल स्क्रॉल बार होता है लेफ्ट टू राइट, ठीक है। अच्छा ये शीट आपके पास आ रहा है, अब शीट के ऊपर के, का नाम चेंज करना है तो आपने इस पर डबल क्लिक कर देना है सिंपल।
फिर शीट वन की जगह जैसे आपने काम करना है Mark Sheet, तो आप यहाँ पे Mark Sheet भी लिख सकते हैं, सिंपल। अच्छा, इसके अलावा और भी डिफरेंट ऑप्शंस होते हैं शीट के ऊपर, जैसे मिसाल के तौर पे और भी मैं चीज़ें इंपॉर्टेंट चीज़ें आपको बता दूं, इंडिकेट, जैसे टू डिफरेंट कॉलम्स है ना, तो इसके ऊपर भी मैं आपको बता देता हूँ, वो मैं एक शीट बनाऊंगा। तो अब हम सबसे पहले क्या करते हैं, वर्कशीट क्रिएट कर लेते हैं, उसी के अंदर मैं आपको सारी चीज़ें क्लियर करता हुआ जाऊंगा। तो सबसे पहले ए, हम क्या कर लेते हैं, एक Mark Sheet का Overview बना लेते हैं, उसके अंदर फॉर्मूला वगैरह ऑप्शंस वगैरह इंशाल्लाह सेकंड सेशन में हम देखेंगे। तो सबसे पहले हम आते हैं Mark Sheet क्रिएट करते हैं। Mark Sheet को किस तरह से क्रिएट करें, देखिए Excel में जब भी आप कोई काम स्टार्ट करेंगे तो सबसे पहले आप कहाँ जाएंगे, एक ही कॉलम पे क्लिक करना है। सबसे पहले आपने हेडिंग लिखनी है, आपने हेडिंग लिखनी है जैसे एस एस सी ए, ठीक है, जैसे Sir Sajid Computer Academy आके यहाँ पे आपने हेडिंग डाल दी Mark Sheet. अब यहाँ देखें, जब Mark Sheet आपने Sir Sajid Computer Academy लिखा तो आपने लिखा एक ही कॉलम में, यानी बी सी डी सी तक जा रहा है, तो इसको अभी छोड़ दें, हम लास्ट में इंशाल्लाह इसकी फॉर्मेटिंग जब मैं बताऊंगा तो वो आपको इंशाल्लाह करवा दूंगा। फिर आपने थर्ड कॉलम हमेशा हेडिंग्स के बाद, यानी यह हेडिंग देने के बाद आपने थर्ड कॉलम को छोड़ना है, ठीक है। अब फोर्थ कॉलम पे आके आपने कॉलम का नाम लिखना है, जैसे आपने फर्स्ट कॉलम का नाम लिखना है रोल नंबर, सेकंड का नाम लिखना है अपने स्टूडेंट नेम, ठीक है। अब आपने क्या करना है, जैसे आपने स्टूडेंट नेम तो लिख लिया ना, अब ये कॉलम क्या कहाँ जा रहा है, स्टूडेंट नेम बी से क्रॉस कर रहा है किसके ऊपर, सी पर। तो उसके बाद आपने इसको एडजस्ट करना है, तो यहाँ पर आकर सिंपल आपने ऊपर आना है, यहाँ से माउस पॉइंटर को देखिए यहाँ पे बना हुआ है, आपने इस जगह पर आना है, डबल क्लिक कर देना खुद ही, या तो आप पकड़ कर इसको इतना चाहे बड़ा कर देगा, तो डबल क्लिक करेंगे तो एडजस्ट कर देगा जहाँ तक। उसके बाद आप अपने सब्जेक्ट लिखेंगे, सपोज आप पांच सब्जेक्ट लिखते हैं, ठीक है, मैथ, उर्दू, फिर आप लिख लें फिजिक्स, ठीक है, फिर कंप्यूटर, पांच सब्जेक्ट लिख लें इंग्लिश, ठीक है। ये पांच सब्जेक्ट ले लेते हैं। हमें क्या निकालना है, Total, Percentage, ठीक है, इसको भी डबल क्लिक कर लीजिए। हमने इस पे निकालना है जनाब Grade, और इस पे निकालना है जनाब हमारे मार्क्स, ठीक है, क्लियर है। यहाँ पर एक चीज और मैं बता दूं कि यहाँ पे जो एक सेल के अंदर जो भी आप टेक्स्ट लिखते हैं वो वो सेल के लेफ्ट साइड पे आता है, और जो भी आप न्यूमेरिक नंबर लिखेंगे वो सेल के राइट साइड पे। जैसे मैं नंबर लिखता हूँ वन, ये देखें सेल के राइट साइड पे आएगा, ठीक है। अब जैसे मुझे कोई सीरीज बनानी है तो बार बार सीरीज लिखनी पड़ती है ना, टू थ्री, तो यहाँ पर एक खूबसूरती है Excel में कि आपने एक दफा अगर आप किसी नंबर की आप सिंपल सीरीज बनाएंगे तो उसको सीरीज बनाने के लिए आप सिंपल क्या करेंगे कि देखें यहाँ पे दो चीजें हैं, इस सेल पॉइंटर के भी दो, दो ऑप्शन में। पहला है कि देखें नोट करें कि इस सेल पॉइंटर को जैसे मैंने वन को हाईलाइट किया ना, इसको टारगेट करना है, तो अगर मुझे इसको सिलेक्ट करना है, हाईलाइट करना है, तो हाईलाइट करने के लिए मैं कर्सर को यहाँ बीच में लेकर आता हूँ, तो मेरा कर्सर का पॉइंट क्या हो गया यहाँ पे, यानी प्लस क्या आ रहा है मोटा, तो ये सिलेक्ट पॉइंट है। अगर मैं इसको बीच से पकड़ के लेफ्ट क्लिक को दबाते हुए नीचे आऊंगा तो ये इसने इसको हाईलाइट कर दिया। अगर सपोज मुझे, अ, रो कॉलम को सिलेक्ट करना है तो मैं रोल नंबर पे आया, रोल से क्लिक करके मैं अगर बैक राइट पे जाऊँ ये देखें सिलेक्ट हो रहा है, ठीक है। ये सेल पॉइंट क्या कहता है। अब एक होता है ड्रैग पॉइंट। ड्रैग पॉइंट में क्या होता है, वो उस चीज को बार बार रिपीट करता है। कैसे, जैसे यहाँ पे नजर आ रहा है कट का निशान, यहाँ पे जैसे आएंगे तो देखें यहाँ पे आ गया ये ड्रैग पॉइंट, नहीं सेल पॉइंटर आप ड्रैग पॉइंट में, ये सिलेक्ट पॉइंट में और ये इस पॉइंटर का डिजाइन ही चेंज हो गया। अब ये कर्सर हमारा क्या आ गया सेल पॉइंटर में, यानी, अ, ड्रैग पॉइंट में, ठीक है। ये सिलेक्ट पॉइंट में और ये ड्रैग पॉइंट। आपने यहाँ पर आना है, इस कोने पे रखना है और इसको, इसको लेफ्ट क्लिक को दबाते हुए नीचे की तरफ लेकर आना है, यहाँ तक आपने सीधा। तो ये वन वन ही रिपीट हो गया ना, ये वन को बार बार रिपीट। अब तो ये जनरेट करवाना है, इसके दो तरीके होते हैं। देखिए एक तो आपने खींच दिया, खींचने के बाद यहाँ पे प्लस का ऑप्शन आ रहा है, सबसे लास्ट में सेलेक्ट कर आपने प्लस पे क्लिक करना है और यहाँ पे फिल सीरीज पे, यहाँ पे कॉपी सेल्स है ना, इसका सेकंड ऑप्शन फिल सीरीज। जैसे ही आप फिल सीरीज में क्लिक करेंगे तो ये वन टू थ्री की एक सीरीज बन जाएगी। एक तो एक तरीका ये था कंट्रोल जेड करता। दूसरा तरीका क्या होता है कि आपने यहाँ पे आना है, कंट्रोल की की को प्रेस करना है, ठीक है, कंट्रोल की आप प्लस का निशान है, कंट्रोल को होल्ड करके रखना है और माउस की लेफ्ट क्लिक को दबाते हुए नीचे लेकर आना है। यहाँ से देखिए नंबर आ रहा है, सपोज आपने कहा भाई मुझे फाइव चाहिए, पहले आपने लेफ्ट क्लिक को छोड़ना है, उसके बाद आपने कंट्रोल को छोड़ना है, तो ये देखिए नंबर आएगा। ये दो तरीके थे, ठीक है। उसके बाद आप नाम लिख लें, जैसे हम मिसाल के तौर पे हम लिखते हैं आसिम, ठीक है, बासित, ठीक है, दानिश, ठीक है, फरहान, ठीक है, कामरान, ठीक है। नंबर्स आप कुछ भी लिख दें, किसी को टीज में दे दें, कोई इशू नहीं। तो हंड्रेड नंबर का आपका पेपर है ना, हंड्रेड में से सपोज आपने ये आउट ऑफ मार्क्स दे दिया है, फोर्टी से अबव देना है और हंड्रेड से नीचे, तो टोटल आपने हंड्रेड का मार्क्स है, ठीक है। हमने एग्जाम्पल ली हुई, आप जितने का भी एग्जाम्पल ले लें या आपकी सब टू you, ठीक है जनाब। आपने मार्क्स कुछ भी ऐड कर दिए यहाँ पे, सिंपल, एनी प्रॉब्लम, क्लियर। अब देखिए अब हम क्या करेंगे, इस फाइल को सबसे पहले हम सेव करेंगे, कंट्रोल प्लस एस कर लेते हैं ताकि फाइल हमारी सेव हो जाए। कंट्रोल प्लस एस किया तो यहाँ पर क्या आया, बुक वन, ठीक है ना, जैसे मैंने कहा था वर्क बुक, यानी कि देखें एक्सेल वर्क बुक, ठीक है। यहाँ पर फाइल को हम वर्क बुक्स कहते हैं। सिंपल, सिंपल हमने इस फाइल को किस नाम से सेव कर लिया, मार्कशीट के नाम से हमने इसको सेव कर लिया। सिंपल कंट्रोल एस इसका शॉर्टकट है सेव का, जो बाय डिफॉल्ट होता है, ठीक है जनाब। अब मुझे क्या करना, मुझसे गलती हो गई, मेरे पास छह सब्जेक्ट थे ना, वन टू थ्री फोर फाइव, मैंने पांच सब्जेक्ट। अब मुझे मिसाल के तौर पे यहाँ पे केमिस्ट्री का भी सब्जेक्ट ऐड करना है, केमिस्ट्री का कर ले, इंग्लिश का कर ले, व्हाटएवर, इंग्लिश का सब्जेक्ट ऐड है, मुझे केमिस्ट्री भी ऐड करना है, यहाँ पे एक और सब्जेक्ट ऐड करना है। तो उसके लिए अब हम क्या करें, अब मुझे कहाँ पे ऐड करना है, यहाँ पर एक कॉलम और मजीद ऐड करना है ना। सपोज करें मुझे इस इंग्लिश से पहले, तो कॉलम ऐड करने के लिए यहाँ पर अगर आप इन, इन, इन केस अगर आप कॉलम डालना भूल गए, लिखना भूल गए, तो आप उसके, अ, परेशानी की बात नहीं, आपने अगर कॉलम इंसर्ट करना है तो यहाँ पे सिंपल ये जहाँ पे जी है, जी से पहले करना है, इसके ऊपर आपने राइट क्लिक करना है और सिंपल आपने इंसर्ट कर देना है, राइट क्लिक इंसर्ट। तो यहाँ पे देखिए कॉलम आ गया, तो हम यहाँ पे हम केमिस्ट्री का भी कॉलम हमने ऐड कर दिया और यहाँ पे नंबर दे दिया हमने जो भी देना था इसको, ठीक है। अच्छा, इसी तरह हमें रॉ देना था कि भाई कि थ्री सेवन से ऊपर हमें एक रॉ देना है, तो आप सिंपल यहाँ पे रॉ भी इसको इस तरह से यहाँ पे आएंगे, राइट क्लिक करेंगे, इंसर्ट कर देंगे, इसके ऊपर रॉ आ जाएगा, ठीक है। आप इसको नंबर किसी चीज़ को दोबारा लेफ्ट क्लिक करके दोबारा सेट करवा लें, कोई इश्यू नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे आप सपोज आप करते हैं यहाँ पे सपोज जाहिद, या आप करते हैं आप जीशान, जीशान, इसको भी हम नंबर दे दें, ठीक है। तो ये हो गए आपके नाम, ये आपने नंबर दे दिया। अब आपने सपोज दो डिफरेंट, अब आपने इसको Total करना है, तो Total करने के देखिए यहाँ पर जैसे मैंने आपको बताया वहां पे ऑप्शन बनाया कि आप एक शीट क्रिएट करेंगे और आप इसको अर्थमेटिक ऑपरेशन या फॉर्मूले की तरफ इसमें वैल्यू को ऐड करेंगे। तो इसमें हमें क्या करना है कि मैथ से लेके math, Urdu, physics, computer, chemistry और इंग्लिश के नंबर को यहाँ पे Total निकालना है। तो Total निकालने के दो तरीके होते हैं। पहला तरीक़ेकार क्या होता है, पहला आप Total से निकालना है, Total किस तरह। देखिए Excel में कोई भी फॉर्मूला, यहाँ पे जो भी फॉर्मूला मैं निकाल लगाऊंगा तो ऑटोमेटिकली इस फार्मूला बार में शो होगा। इसको हम फार्मूला बार कहते हैं, जहाँ पे मैं हाईलाइट करने का लिखा हुआ भी आ रहा है ना। तो सपोज हम फॉर्मूला लगाते हैं, सबसे पहले इक्वल का निशान लगा, सिंपल इक्वल, ठीक है। इक्वल लगाने के बाद मैथ किस कॉलम पे है जनाब, मैथ्स को हमने कहा इक्वल लगा दिया। मैथ किस कॉलम पे है, हमने देखा मैथ सी का कॉलम है, ठीक है ना, मैथ सी का कॉलम है, हमने लिख दिया, ठीक है, सी। और रॉ कौन सी चल रही है, फाइव, हमने सी फाइव लिख दिया, प्लस हमने प्लस करना है, सी फाइव प्लस करने के बाद फिर अगला कॉलम कौन सा है, डी का, तो हमने डी रॉ तो वही चल रही है फाइव, उसके बाद फिर प्लस किया हमने, फिर फिजिक्स को करना है, सॉरी फिजिक्स को करना है तो फिजिक्स किस कॉलम पे ई फाइव इसको कर लिया। फिर कंप्यूटर को करना है तो कंप्यूटर किस कॉलम पे एफ फाइव, फिर कंप्यूटर के बाद केमिस्ट्री को करना है, फिर प्लस लगाया हमने, ठीक है, फिर जी फाइव, फिर प्लस लगाया हमने, ठीक है, फिर इंग्लिश को भी करना है, इंग्लिश का कॉलम कौन सा है, एच फाइव, ठीक है। अब एंटर कर देंगे तो यहाँ पे क्या आ रहा है, यहाँ पे सिंपल नेम आ रहा है। चेक करते हैं भाई हमसे क्या गलती हुई है, ठीक है। यहाँ पे आ रहा है जनाब, देखिए यहाँ पे सी फाइव डी फाइव, अब हम यहाँ पे सपोज यहाँ पे गलती हो गई ना कि फार्मूला हमारा सही नहीं है, तो फार्मूला का दोबारा हम कैसे चेक करेंगे, तो यहाँ पे जैसे कि मैंने अभी आपको प्रेजेंटेशंस के अंदर यहाँ पे एक चीज शॉर्टकट कीज बताई थी एफ टू सेल एडिटिंग। तो ये सेल एडिटिंग एफ टू क्यों यूज करते हैं, अब सेल यहाँ पर देखें Excel के अंदर कि सेल एडिटिंग का क्या कॉन्सेप्ट है। सिंपल सेल एडिटिंग का कॉन्सेप्ट यही है जनाब, अगर आपको फॉर्मूला अभी हमने क्या किया है फॉर्मूला देखना है, देखिए यहाँ पे फॉर्मूला शो हो रहा है सी फाइव के बाद डी ई लिख दिया है, हमने उसका रॉ नहीं बताया, सिर्फ उसका कॉलम मेंशन किया। तो यहाँ पर आके या तो आप डबल क्लिक कर दें तो सेल एडिटिंग हो जाएगी, या फिर जनाब आप इस पे क्लिक करके, कभी भी ऐसा हो, ये मैंने जानबूझ के किया था ठीक है, यहाँ पे F2 दबा दे। तो इसके बाद आप क्या करेंगे, आप अपने फॉर्मूला कि भाई मैंने सी फाइव तो डिफाइन, तो डी तो मैंने कॉलम नंबर दिया था, रॉ का रेफरेंस नहीं दिया था। आप देखें रॉ को जैसे मैंने रॉ का रेफरेंस दिया उसने उसको हाईलाइट कर लिया। अब जैसे फिजिक्स में ई है, ई पे मैंने रेफरेंस नहीं दिया था, तो हम जैसे मैं उसका रॉ डिफाइन करूंगा, भाई ई का तो कॉलम मैंने बताया कि रॉ भी तो डिफाइन करना, रॉ और कॉलम दोनों बताने पड़ेंगे। तो हमने जैसे ई फाइव किया, अब इंटर करेंगे तो हमारे पास इसका Total आ जाएगा, ठीक है। अब हम इसको क्या करते हैं, अब इसको बार बार तो हमें फॉर्मूला नहीं लिखना ना Excel के अंदर, तो Excel में बार बार फॉर्मूला लिखने की जरूरत नहीं कि बार बार वही आप शुरू से, तो आपने क्या करना है, इसको ऊपर क्लिक करना है और यहाँ कोने से आगे से दबाते लेफ्ट क्लिक करना, इसको खींच देना, बाकी को फॉर्मूला खुद ब खुद। तो ये तो एक तो तरीका था कि सेल टू सेल हम क्या करते हैं प्लस माइनस। अब दो वैल्यू को अगर प्लस माइनस करना है, ठीक है, तो उसी तरह माइनस भी आप कर सकते हैं, ठीक है, आप प्लस भी करते हैं मल्टीप्लिकेशन में। लेकिन ये तो हमने सिंपल अर्थमेटिक ऑपरेशन के थ्रू किया। अब इसका अगर हमें फॉर्मूला लगाना था, अच्छा उसका दूसरा तरीका भी है, फॉर्मूला हम किस तरह से लगाएंगे, मैं इसको डिलीट कर देता हूँ फॉर्मूला का। ये याद रखिए 429 हमारा रिजल्ट आया था, ठीक है। तो फॉर्मूला लगाने के लिए देखिए होम का मेन्यू है आपके पास, आपने यहाँ पे क्लिक करना है, इस लेफ्ट ना सी फाइव से लेकर एच फाइव तक की वैल्यू को यहाँ पे हमने Total करना है। तो यहाँ पे अपने होम पे क्लिक करना और यहाँ पे कोने पे देखिए, यहाँ पे ऑटो सम नजर आ रहा होगा, ये नजर आ रहा है आपको ऑटो सम। तो इस पे आप जैसे क्लिक करेंगे, देखें यहाँ पे फॉर्मूला ऑटोमेटिकली लगा दिया, हाईलाइट कर दिया और यहाँ पे ये फॉर्मूला शुरू कर दिया। फॉर्मूला क्या है भाई, is equal to sum bracket open C five, C का कॉलम फाइव रो, ठीक है, कॉलम, और लास्ट रेफरेंस कौन सा है, कहाँ तक करना है, तो यहाँ पे इंग्लिश इस कॉलम पे एच फाइव पे, ठीक है, लगा हुआ है, क्लियर। आप इसको लिख भी सकते हैं, मैं लिखना ही बता देता हूँ, इंटर कर दें तो ये भी 429, ठीक है। इस तरह से ये फंक्शन आप लगा सकते हैं। ये Excel में बने बनाए फंक्शन अवेलेबल होते हैं जिनको हम लगाकर अपना फॉर्मूला बना सकते हैं, ठीक है। एक तो तरीका ये था। अब इसको मैं डिलीट कर देता हूँ सिंपल, ठीक है। अब हम फॉर्मूला क्यों लगा, डायरेक्ट अगर आपने फॉर्मूला को आपने लिखना है तो ये आप फिक्र ना करें, यहाँ पे मैंने सारे फॉर्मूले लिख रखे हैं आपको। ये देखें Total का फॉर्मूला आपके सामने Percentage के लिए, तो ये मैंने सारी चीजें लिख रखे हैं, इसको आप देख लीजिएगा, ठीक है। तो ये था जनाब हमारा फर्स्ट सेशन की क्लास, ठीक है। फर्स्ट सेशन की क्लास में आ, हमने क्या देखा, फर्स्ट सेशन की क्लास में जनाब हमने ये देखा, हमने पढ़ा Overview, ठीक है, हमने पहले Overview देख लिया, ठीक है। फर्स्ट सेशन की क्लास में हमने, सॉरी वापस आते हैं, फर्स्ट सेशन की क्लास में हमने देखा Overview of Microsoft Excel, ठीक है, पूरा Overview हमने चेक किया, माइक्रोसॉफ्ट की इंट्रोडक्शंस पढ़ी, ठीक है। उसके बाद how to load Microsoft Excel history देखी, फिर माइक्रोसॉफ्ट Excel को लोड किस तरह से करते हैं, ठीक है, उसका इंटरफेस देखा, फिर हमने प्रैक्टिकल भी, भी आपको करके दिखा दिया, ठीक है। उसके बाद कितने रॉस कितने कॉलम्स होते हैं वो सारी चीजें हमने देखी, कॉलम किसे कहते हैं, रॉस किसे कहते हैं, Excel में फाइल को हम क्या कहते हैं, वर्कबुक्स कहते हैं, कितनी वर्कबुक्स पे आप काम कर सकते हैं, 255 वर्कबुक्स पे काम कर सकते हैं, ठीक है। Total वर्कशीट कितनी होती है, मैंने कहा two fifty size, two fifty six worksheet होती है, ठीक है। कितने रॉज होते हैं, कितने कॉलम, सारी चीजें आपको बताई, ठीक है। फिर हम लैब टास्क की तरफ आ गए कि डिजाइन मार्कशीट, हमने मार्कशीट डिजाइन करना भी शुरू कर दिया, मार्कशीट क्या डिजाइन मार्कशीट on Excel including total percentage grade और अमाउंट। तो अब हम चलते हैं जनाब अपने Total किस तरह से निकालते हैं, जैसे शीट के ऊपर वापस आते हैं हम Excel में। तो सबसे पहले हम Total किस तरह से निकालेंगे जनाब, Excel में Total निकालने का सिंपल सा फॉर्मूला है, ठीक है। हम क्लास को कंटिन्यू करते हैं, ठीक है, जब तक हमारी क्लास चल रही है, ठीक है। Excel में फॉर्मूला निकालने का सिंपल सा तरीका क्या है कि आपने सिंपल एक तो ऑटो सम से मैंने आपको बताया, ठीक है, और आपको रेफरेंसेस हर कॉलम का एक के बाद दूसरे कॉलम से रेफरेंसेस लगा के बता के Total. अब यहाँ पे सिंपल आपने फॉर्मूला लिखना है, तो आपने सम लिखना है यहाँ पे equals to sum bracket open shift के साथ नाइन ब्रैकेट ओपन करेंगे। मैथ किस कॉलम पे है जनाब, मैथ्स के कॉलम पे, और कौन सी चल रही है फाइव, तो यहाँ पे आपने सी फाइव लिख देना है। शिफ्ट के साथ कॉलम यूज करेंगे। लास्ट रेफरेंस कौन सा है जनाब, इंग्लिश किस कॉलम पे, एच के कॉलम पे, देखें एच का कॉलम है और रॉ कौन सी है फाइव, तो यहाँ पे एच फाइव लिखना है और ब्रैकेट आपने क्लोज कर देना है, एंटर कर देना है। एंटर करने के बाद यहाँ से कॉर्नर से आपने इसको ड्रैग कर देना है, ठीक है। तो यहाँ पर आपके सबके Total आ जाएंगे। अब आपने Percentage निकालना है तो Percentage के लिए इक्वल का साइन लगाना है। तो Total कहाँ है आपका, ये रहा Total का कॉलम है आपका आई फाइव पे। तो Total सब्जेक्ट कितने हैं आपके पास, one two three four five six, six subject है। तो सबसे पहले Total का रेफरेंस बनाने, ठीक है। जैसे मैंने आपको बताया था कि हंड्रेड नंबर का पेपर था, हंड्रेड में से आपने आउट ऑफ मार्क्स जो भी था आपने इनपुट किया हुआ है यहाँ पे। तो जो भी अब Total निकाल Percentage निकालने के लिए आप रेफरेंस लेंगे जिस जिस कॉलम का वो होगा आपका Total. तो Total का सेलिंग एड्रेस क्या है, आई का कॉलम है जनाब, यहाँ पर आपने आई लिखना है, आई, और रॉ कौन सी चल रही है फाइव, आई फाइव लिखना है। मल्टीप्लाई के लिए आप यहाँ पे स्टैरिक यूज करते हैं, उसके बाद हंड्रेड आप लिखेंगे और डिवाइड के लिए डिवाइड आप लगाएंगे Percentage के लिए। Total कितने आपके पास कॉलम है, सिक्स, तो सिक्स हंड्रेड है, ठीक है ना। Total सिक्स हंड्रेड में से आउट ऑफ मार्क्स आपके फोर ट्वेंटी, आपने सिक्स हंड्रेड लिखते आउट Total यहाँ पे क्या लिखना है आपने, Total मार्क्स को आपने मल्टीप्लाई डिवाइड कर दिया है जो भी आपके आउट ऑफ मार्क्स है, ठीक है। आपने एंटरप्राइज कर देना है सिंपल, ये देखिए सेवेंटी वन Percentage आ गया, ठीक है, क्लियर। इसको आपने कॉर्नर से पकड़ना है, यहाँ से ट्रैक कर देना है। अब आप यहाँ देखें पीछे से आप नंबर बढ़ाएं, यहाँ से जैसे मिसाल के तौर पे इसका नाइन्टी एट है, तो देखिए Percentage ऑटोमेटिकली इंक्रीज कर लिए, तो मैं Percentage इसको बना लेता हूँ, ठीक है, रेफरेंस के तौर पे। फिर बाद में इंशाल्लाह उसको डिक्रीज इंक्रीज करके देखेंगे, ठीक है, क्लियर। ये सिक्सटी एट सही है, इसको हम कम कर लेते हैं, ठीक है, सिक्सटी टू है, ये फिफ्टी सेवन, इसको हम फोर्टी फाइव पे ले आते हैं, ये आगे फिफ्टी एट पे, ठीक है, फिफ्टी एट इसको फोर्टीज पे लाना है हमने, ठीक है, फोर्टी पे इसको हमने फेल करवाना है, ठीक है, ताकि हम जब इसको Percentage Grade लगाएंगे ताकि हमें पता चले ना, तो अच्छी तरह से हम चेक करना चाहते हैं, ठीक है।
जैसे ही मार्क्स डिक्रीज करेंगे देखिए इफेक्ट पड़ रहा है सारी चीज़ों पे। अब ये थर्टी एट आ गया, ठीक है। अब हम जनाब Grade निकालेंगे। तो Grade का मैंने लॉजिक क्या बताया था, यानी Grade का लॉजिक देखने के लिए मैं वापस आऊंगा जनाब अपने शीट में। तो Excel में यहाँ पर आ जाए जनाब, देखिए जैसे मैंने आपके सामने फॉर्मूला लगाया था, Total का फॉर्मूला ये देख लीजिएगा, Percentage का फॉर्मूला ये मैंने रेफरेंस लगाया कि Total को, ठीक है, Total को मल्टीप्लाई करेंगे पहले हंड्रेड से और जो भी आपका Total सब्जेक्ट को उसका आपने डिवाइड कर देना है। जैसे मिसाल को मेरे पास छह सब्जेक्ट तो मैंने छह से कर दिया। अब यहाँ पर Grade का देख लें, Grade में क्या होता है जनाब, 80 टू 100 परसेंट के दरमियान जो आपका Percentage आएगा, Grade हम लोग निकालते हैं Percentage से, ठीक है। तो 80 से 100 के दरमियान जो भी आपका Percentage आएगा उसका Grade होगा ए प्लस, ठीक है। 70 टू 80 के दरमियान जो Percentage होगा उसका होगा ए Grade, 60 टू 70 के दरमियान जो होगा उसका Percentage होगा बी Grade, ठीक है। 50 टू 60 के दरमियान जो होगा उसका Percentage हम सी Grade आएगा और 40 टू 50 के दरमियान आएगा डी। और जाहिर सी बात जो 40 से लेस देन होगा वो ऑब्वियसली फेल होगा, ठीक है। तो कैसे हम अब सबसे पहले बात यहाँ पे मैं आपको तो Grade निकालने के लिए हम लोग क्या करेंगे, देखिए मैंने आपको अर्थमेटिक ऑपरेशन बता दिया, अर्थमेटिक ऑपरेशन प्लस माइनस किस तरह से प्लस करना बता दिया आपको, माइनस भी इसी तरह डिवाइड भी हमने करके दिया, मल्टीप्लिकेशन Percentage में हमने चेक कर लिया, ठीक है ना। तो अब फंक्शन भी हमने देख लिया कि फंक्शन में किस तरह से अगर सम करना चाहते हैं, पहले हमने अगर आप फंक्शन के थ्रू नहीं करना चाहते, आप अर्थमेटिक ऑपरेशन से अगर Total निकाल दीजिए तो आपको क्या करना पड़ता है, वन बाय वन कॉलम का आपको एड्रेस देना पड़ता है। लेकिन आप जब फंक्शन लगाते हैं तो वो आप स्टार्टिंग पॉइंट बताते हैं कि भाई कहाँ से कहाँ तक चाहिए, तो वहां से हम फंक्शन के थ्रू Total के Total को हम कॉल कर लेते हैं। अब यहाँ पर हमने Grade निकालना है, Grade हमें Percentage से निकालते हैं। जब जनाब जहाँ पे कहीं किसी जगह डिसीजन लेने की बारी होती है, डिसीजन का मतलब कि या तो इससे बड़ी है तो ये ट्रू है वैल्यू, या इससे छोटी है तो फॉल्स है। तो जनाब इस डिसीजन लेने के लिए हम लोग यूज करते हैं कंडीशन, ठीक है ना। इस कंडीशन में हमारी वैल्यू क्या होगी, तो कंडीशन निकालने के लिए सिंपल क्या करते हैं, अब कंडीशन कितनी तरह की होती है, how many types of condition, ठीक है। Excel में तीन तरह की हम लोग कंडीशंस को पढ़ेंगे, there are three types of condition, ठीक है। पहला कंडीशन होता है इफ। इफ की कंडीशन हम लोग क्यों यूज करते हैं, इफ की कंडीशन यूज करते हैं हम ग्रेड्स वगैरह निकालने के लिए ना, कि अगर इसकी वैल्यू इससे बड़ी हो तो इसका Grade ये होना चाहिए। जैसे मिसाल के तौर पे यहाँ पे है ना कि Percentage, तो हम यहाँ पे देखेंगे अगर इसका Grade सेवेंटी से अबव है, एटी से अबव है, तो इसका स्टेटमेंट ये होगा ए प्लस, ठीक है। फिर सेवेंटी टू एटी के दरमियान अगर इससे बड़ी है वैल्यू, इसका Grade ये होगा, ठीक है। इफ की कंडीशन जहां पे बड़ी वैल्यू की बात करेंगे, यानी कि फर्स्ट ऑपरेंड जो होगा वो बाद वाले ऑपरेंड से अगर ट्रू है यानी कि बड़ी है तो वो उसका स्टेटमेंट प्लस में आएगा, ठीक है। अगर बात बिटवीन हुआ है यानी सेवेंटी टू एटी के दरमियान वैल्यू है तो वहां पे हम एल्स if लगाएंगे, नहीं सेकंड का जहाँ बात बिटवीन की आती है ना तो वहां पे हम लोग एल्स if use करते हैं कि यहाँ से एटी से अबव है तो भाई वो एक Grade ही आएगा ना, सेवेंटी टू एटी के दरमियान है तो फिर ए होगा तो वहां पे एल्स if use करेंगे। और जहाँ पे खत्म करनी हो बात, यानी कि भाई 40 के बाद चाहे उसके कुछ भी नंबर आएंगे वो फेल ही होगा, तो उसके लिए हम एल्स यूज करते हैं, ठीक है। तो Grade का फॉर्मूला किस तरह से लगाते हैं, देखें Grade का फॉर्मूला लगाने के लिए सबसे पहले is equals to लगाते हैं, इफ की कंडीशन, फिर जो भी आपको Percentage का होता है सेलिंग एड्रेस ग्रेटर देन 80, किस तरह से लगाते हैं मैं चल के आपको बताता हूँ, ठीक है। वापस आता हूँ मैं अपनी शीट पे, इसको किस तरह से करेंगे इसको मैं थोड़ा सा बड़ा कर लेता हूँ, ठीक है, आपको थोड़ा ताकि समझ आ सके, ठीक है। मैं इसको कर लेता हूँ 200, ठीक है, ठीक है। तो Grade के लिए हम सिंपल क्या करेंगे जनाब, हम लगाएंगे is equals to if की कंडीशन। If की कंडीशन में हमारा Percentage इस वक्त किस कॉलम के ऊपर है जनाब, हमारा Percentage है जे फाइव के ऊपर। हमारा रेफरेंस क्या होगा, जे फाइव शिफ्ट के साथ ग्रेटर देन Percentage अगर एटी से अबव हो तो कॉमा डबल कोटेशन, ये स्टेटमेंट के लिए कॉमा लगा के डबल कोटेशन, और यहाँ से यहाँ पे हम लिख देंगे ए प्लस, ठीक है, फिर डबल कोटेशन, और यहाँ पे फॉर्मूला ओपन हो रहा है ना, ब्रैकेट ओपन हो रही है, तो यहाँ पे स्टेटमेंट क्लोज कर देंगे और सिंपल एंटर कर देंगे। जैसे ही हम एंटर करेंगे तो जो भी Grade होगा यहाँ पर हमारा वो हमें बता देगा। अब एटी, यहाँ पे देखें क्या होता है, if J five अगर ग्रेटर देन एटी से होगा तो कौन सा Grade आ गया यहाँ पे। अब इसमें क्या करते हैं, हम इसको कॉर्नर से पकड़ते हैं, नीचे से ट्रैक कर देते हैं, तो यहाँ पे सारे फॉल्स फॉल्स आ गए। तो यहाँ पे जब हम एफ टू प्रेस करते हैं, डबल क्लिक करते हैं, तो भाई जे फाइव पे तो एटी से अब नहीं है ना, तो फॉल्स ही आना है, तो यहाँ पर भी फॉल्स है। तो उसके लिए अब हम क्या करेंगे, हर दफा तो फॉर्मूला हर कंडीशन पे अलग-अलग फॉर्मूला तो नहीं लगाएंगे ना, तो यहाँ पे 70 लगाएंगे, यहाँ पे 80, तो हम फर्स्ट ही फॉर्मूले के अंदर सारे फॉर्मूले को इंक्लूड कर लेंगे। तो मैं इसको डिलीट करता हूँ, वो किस तरह से करेंगे, जैसे अभी हमने क्या बत-, बताया, अगर इसकी वैल्यू जे फाइव से बड़ी हो तो वो ए प्लस हो जाएगा। तो उसके लिए हम यहाँ पर आते हैं कॉर्नर से, इसको हम डिलीट कर देते हैं। अब जब यही कंडीशन दोबारा रिपीट होगी तो वो एल्स if कहलाती है। जैसे कैसे हमने दोबारा इफ की कंडीशन लगाई, ठीक है। अब हमने फिर किया जे फाइव अगर ग्रेटर देन अब 70 से अबव हो तो इसकी स्टेटमेंट क्या पास होनी चाहिए जनाब, अब ये होगा ए Grade, ठीक है। अब ये क्या करेगा, ये इसको मिलाएगा कि भाई 70 और 80 के दरमियान है तो इसके स्टेटमेंट क्या होगी ए, फिर कॉमा लगाया मैंने, फिर इस कंडीशन दोबारा रिपीट किया कि भाई अब जे फाइव ग्रेटर देन अगर 60 टू 70 के दरमियान हो तो उसकी स्टेटमेंट क्या पास होगी, ये होगा बी Grade जनाब, बस, ठीक है, कॉमा, फिर मैंने इफ की कंडीशन लगाई, ठीक है। अब मैंने कहा जे फाइव, ठीक है, ग्रेटर देन हो 50 टू 60 के दरमियान, तो यहाँ पे क्या शो हो, यहाँ पे शो हो जनाब सी Grade, फिर कॉमा, फिर मैंने इफ की कंडीशन लगाई, ठीक है, फिर मैंने जे फाइव किया कि भाई अब अगर 40 से 50 के दरमियान हो तो आप इसकी स्टेटमेंट क्या कहो, मैंने कहा भाई डी Grade होना चाहिए, ठीक है। अब डी से नीचे, ठीक है, फिर कॉमा लगाया मैंने कि भाई अगर 40 से नीचे हो तो क्या, तो अब यहाँ पे एल्स लगाने के लिए डबल कोटेशन कॉमा के बाद फिर डबल कोटेशन लगाएंगे और यहाँ पे हम लिख देंगे सिंपल फेल, फिर डबल कोटेशन। अब कितनी दफा हमने इफ की कंडीशन ओपन की हम देख लेते हैं, वन टू थ्री फोर फाइव। जितनी दफा देखिए कॉमा इसलिए लगाते हैं कि रेफरेंस के लिए ना, तो अब कॉमा तो हमें लगाना नहीं है, जहां में बात तो हमारी खत्म हो गई डबल कोटेशन। जितनी दफा आपने इफ की ब्रैकेट ओपन की उतनी दफा क्लोज, यानी one time, two time if की condition, third time, four time, five time और फाइव टाइम इसको आप सिंपल सिंपल close, one two three four and five और एंटर कर देना आप। अब आपने कॉर्नर से सिंपल पकड़कर ड्रैग करेंगे आप नीचे, तो यहाँ देखें आगे कंडीशन ए प्लस था, 82 पे था, ए प्लस, ठीक है, ठीक है, बी प्लस, ठीक है, सारी चीजें आ गई, क्लियर है। अच्छा, इसके अगर आप Percentage के बाद वाले वैल्यू को डिक्रीज करना चाहते हैं तो वहां पे भी आप डिक्रीज कर सकते हैं। यहाँ पे आ जाए, यहाँ पे ना डिक्रीज डेसिमल, तो यहाँ से आप डेसिमल को डिक्रीज भी कर सकते हैं कि पॉइंट के बाद मनी वैल्यू रखें, ठीक है, क्लियर है। उसके बाद जनाब आली, अब आप एक काम करें, अगर बिल्कुल ही खत्म करना चाहते हो तो यहाँ से इसको डिक्रीज करते हैं। अब ये Percentage शो हो रही है तो अब एक आग इंक्रीज करना चाहते हैं तो यहाँ से कर दे, क्लियर। अब जहाँ आप वैल्यू चेंज करें कहीं पे भी आप, अब जैसे इसको पास करवाना है तो 78 करेंगे तो देखिए अब तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब कहीं पे भी कोई भी कंडीशन आप लगा दें, जैसे यहाँ पे कुछ भी, तो यहाँ देखो 98 तो हो रही कंडीशन चेंज, और आप इसको डिक्रीज भी करना, फेल भी करवाना चाहते हैं तो यहाँ पे चेंज हो रही। अब जैसे मिसाल के तौर पे वापस आते हैं हम, ठीक है, जो थी हम वही कर लेते हैं, ठीक है, हम इसको प्लस ही कर लेते हैं, ठीक है। अब हमें क्या करना है कि हमें रिमार्क्स मालूम करना है, तो रिमार्क्स किस तरह से जनाब पता करेंगे, रिमार्क्स के लिए मैं आता हूँ आपको आ, वापस। तो रिमार्क्स की मैं समझाता हूँ, तो Grade का फॉर्मूला आपने देख लिया कि किस तरह से कंडीशन से हमने Grade निकाला। अब हम जनाब रिमार्क्स की तरफ चलते हैं। अब जहां पर सपोज करें जहाँ पे ए प्लस होता है ना, कि जैसे आपके कोई कजिन्स वगैरह आपसे पूछते हैं कि भाई एग्जाम में तुम्हारा Grade क्या, Percentage क्या थी तुम्हारी, आपने कहा था सर 85 Percentage, तो जबरदस्त ए Grade बना, उसके बाद वो अपने रिमार्क्स देते हैं एक्सेलेंट। तो जनाब हमने वैसी अब इसका रिमार्क्स देना है कि उसके सामने लिखा हुआ है कि ए वन की जगह, तो रिमार्क्स के लिए क्या करेंगे, जगह ए वन की जगह क्या लिखा हुआ होगा, ए प्लस की जगह एक्सेलेंट लिखा हुआ है, ए की जगह गुड लिखा हुआ आना चाहिए रिमार्क्स के कॉलम में, बी की जगह गुड, सी की जगह फेयर, डी की जगह सेटिस्फैक्ट्री और फेल की जगह वेरी बैड। तो इस रिमार्क्स का फॉर्मूला किस तरह से निकालेंगे, सेम बिल्कुल वैसे ही जिस तरह आपने ना रिमार्क्स को भी आप Percentage से ही टारगेट करेंगे, यानी कि आप इफ की कंडीशन यूज करेंगे वही आपका जे फाइव आएगा, यानी Percentage के कॉलम को टारगेट करेंगे, वही 80 आएगा, सब सिर्फ स्टेटमेंट चेंज हो जाएगी। किस तरह से करेंगे वो मैं आपको बता देता हूँ। सिंपल रिमार्क्स का फॉर्मूला किस तरह से निकालेंगे, रिमार्क्स का फॉर्मूला सिंपल आप इस तरह से लिखेंगे, डबल क्लिक करें इसको, इस फॉर्मूले को यहाँ से आपने कॉपी करना है, इसी से कॉपी करें, ठीक है, और यहाँ पे आके सॉरी कंट्रोल जेड कर दें, वापस आ जाएगा। और यहाँ पर इसको थोड़ा सा जो है डबल क्लिक कर लें, ठीक है, और यहाँ से कंट्रोल we paste कर दें। अब यहाँ पे देखें, यहाँ आपके सामने इसने रेफरेंस क्या बनाया हुआ, Percentage है ना, तो यहाँ पे जहाँ पे आपका ए प्लस है स्टेटमेंट में, आप वहाँ पे क्या लिख दें, एक्सेलेंट, ठीक है, यहाँ पे लिख दें आप एक्सेलेंट, ठीक है, और जहाँ पर आपका ए है वहाँ पे लिख दें आप वेरी, यहाँ पे आपका बी है वहाँ पे लिख दें आप गुड, जहाँ पर आपका सी है वहाँ लिख दें आप फेयर, जहाँ पे आपका डी है वहाँ पे लिख दें आप सेटिस्फैक्ट्री, ठीक है, और जहाँ पर आप फेल है वहाँ पर आप लिखते हैं वेरी बैड। क्लियर, एंटर कर दें आप। यहाँ देखें यहाँ का रिमार्क्स भी आ गया, यहाँ पे आप कोने से ड्रैग कर दें, यहाँ पे डबल क्लिक कर दें। अब आप कहीं पे भी चेक करें, कोई भी वैल्यू जैसे फेल है इसको पास करवाना है तो आप सिंपल देखें आ रहा है आपको वैल्यू चेंज हो रही है ऑटोमेटिकली, फिर आ गया। इसी तरह कहीं पे भी आप चेंज करेंगे तो पूरी शीट पे आप फॉर्मूले लग जाए। तो ये जनाब हमने अपना ये भी टास्क कंप्लीट कर लिया, कौन सा वाला, हमने ये लास्ट का टास्क भी अपना कंप्लीट कर लिया, यानी design a marksheet on Microsoft Excel including total percentage grade and remarks. अब इसी के ऊपर हम डिफरेंट ऑप्शंस भी देख लेते हैं, ऑप्शन किस तरह से देखेंगे वो भी देख लेते हैं। जैसे मिसाल के तौर पर यहाँ पे मैं बता देता हूँ आपको कुछ ऑप्शंस जो है। जैसे अब मिसाल के तौर पे आप सपोज करें कि डिफरेंट कॉलम्स को आपस में मर्ज करना ना, मर्ज करके हमें हेडिंग्स बनानी है। जैसे मिसाल के तौर पे मर्ज एंड सेंटर का ऑप्शन मैं बताने जा रहा हूँ। ये मर्ज एंड सेंटर का ऑप्शन क्या होता है, जैसे मिसाल के तौर पे मैंने आपको फर्स्ट बताया, जब मैंने हेडिंग लिखी थी Sir Sajid Computer Academy, आप कुछ भी लिख सकते हैं, ठीक है ना। आ, तो आपने क्या करना है, फर्स्ट रो पे आना है। फर्स्ट रो पे आने के बाद आपने इसको हाईलाइट करना है ना, इन सारे कॉलम्स को मर्ज करना है। हमने कहाँ तक, हमने कहाँ तक बनाया हुआ है। पहले आप कोशिश करें जब भी आप ऑफिस में कोई भी वर्कशीट या कोई सैलरी शीट बनाए तो पहले शीट के कॉलम्स बनाए, पूरी शीट के डेटा एंट्री करें, फॉर्मूला वगैरह वगैरह लगाते। हेडिंग की जो हेडिंग्स वगैरह की फॉर्मेटिंग उसको सबसे लास्ट में, फॉर्मेटिंग Excel में हमेशा लास्ट में करें, तो ये ज्यादा बेहतर होगा, ठीक है। ये प्रोफेशनली वर्क बता रहा हूँ कि Excel में फॉर्मेटिंग जब भी आप करें वो सबसे लास्ट में करें। जैसे मिसाल के तौर पे अब मुझे क्या करना है, मैं यहाँ पर आ जाऊँ, इसके हेडिंग को मुझे मर्ज एंड सेंटर करना है, कहाँ तक करना है, एल तक, ठीक है, एल कॉलम तक है ना। तो यहाँ पर आपने सेल पॉइंटर को लाना है, ई के रो पे शिफ्ट दबाना है आपने, क्लिक करना है, बी सी डी का कहाँ तक लेकर जाना है भाई, हमने करना है एल तक, ठीक है। अब इस तमाम सेल को देखें, अभी अगर मैं इसको सेंट्रलाइज करता हूँ ना, जैसे वर्ड पे करता हूँ, तो ये एस के अंदर है तो ये अंदर भाग जाएगा, ये देखें, तो मर्ज एंड सेंटर तो नहीं हुआ ना, तो अब इनको बिल्कुल सारे सेल्स को मर्ज करके आपस में बीच में लेकर आए, यहाँ से हम यूज करेंगे मर्ज एंड सेंटर, ठीक है। ठीक है, ये मर्ज भी कर देगा, सेंट्रलाइज भी कर देगा। जैसे क्लिक किया, ये मर्ज एंड सेंटर, इसकी फॉन्ट्स को बढ़ाना है तो यहाँ से आप बिल्कुल बड़ वाला काम क्लियर कर दें। कुछ कलर्स वगैरह देना है तो आप कलर्स वगैरह दे दें, जैसे मैंने ये दे दिया, सॉरी सपोज ये दे दिया, ठीक है। मार्कशीट को करना है तो मार्कशीट को भी इस तरह मार्कशीट को पकड़कर कहाँ तक आप लेकर जाना है, यहाँ तक लाना है। इसको भी मर्ज एंड सेंटर कर देना है, इसके भी फॉन्ट साइज वगैरह बढ़ा देने, इसको भी बोल्ड अंडरलाइन कर लें और इसको भी सिंपल कोई भी कलर्स आप देना चाहें वो दे सकते हैं, ठीक है। तो ये था जनाब हमारे पास मार्कशीट हमारी क्रिएट हो गई, ठीक है। ये हमारे हमारा फर्स्ट आज की क्लास हमने कंप्लीट कर ली, क्योंकि नेक्स्ट सेशन में हम इंशाल्लाह इसके अंदर देखेंगे। अच्छा, एक चीज और मैं आपको बता दूं, जैसे और भी कुछ ऑप्शन थे इसके अंदर, ऑप्शन है जो आप यूज कर सकते हैं। मिसाल के तौर पे जैसे अब ये स्टूडेंट नेम आपने लिखा हुआ है ना, कुछ नेम ऐसा होता है जैसे मैं अगर यहाँ पे आसिम की मिसाल देता हूँ, आसिम का नाम क्या हो रहा है, इस तरह सैयद, पूरा नाम लिखो ना, सैयद मोहम्मद आसिम बुखारी, सपोज ये नाम है। अब इंटर करते हैं, ये तो हिडन है ना, तो आप चाहते हैं कि इसी एक सेल के ऊपर आए, आप इस पर तो होता है ना, आपने डबल क्लिक कर दिया, आप जस्ट ये कॉलम नाम का बहुत बड़ा था, बड़ा हो गया, और बाकी आपको नाम बहुत छोटे छोटे आ रहे हैं, तो उसको आप क्या कहते हैं कि एक ही सेल के अंदर, यानी सेल एक ही एक ही सेल के अंदर ये नाम आ जाए, इसी सेल के अंदर ये भले से सेल थोड़ा सा इसकी हाइट बड़ी हो जाए, उसके अंदर आ जाए, तो उसके लिए आप क्या करेंगे, इस के ऊपर डबल क्लिक करेंगे। डबल क्लिक के बाद यहाँ से आप इसको ब्रेक कर दें। कहाँ से, यहाँ पे आसिम लिखा हुआ है ना, आसिम के ऊपर क्लिक करके यहाँ पे कर्सर को लेकर आए, एक ही सेल के अंदर अगर आपको इसके नीचे लेकर आना है, सैयद मोहम्मद फिर नीचे लिखा हुआ है आसिम बुखारी, तो आपने यहाँ पे कर्सर रखना और ऑल्टर दबा के इंटर प्रेस कर देना। क्या दबाना है, ऑल्टर दबा के इंटर, सिंपल, एक मिनट, ऑल्टर दबा के आपने इंटर प्रेस कर देना। तो देखें ये नाम उसी के नीचे आएगा, आप सैयद मोहम्मद आसिम बुखारी, अब इंटर करें तो आपके सामने आ रहा है सैयद मोहम्मद आसिम बुखारी। अब इसको आप जरा सा एडजस्ट करेंगे, यहाँ से इस तरह से आ जाएगा, ठीक है, क्लियर है, एनी प्रॉब्लम? तो एक ये चीज मुझे आपको बतानी थी, ठीक है, क्लियर है। उम्मीद करता हूँ आपको आज का लेक्चर समझ में आएगा। हम ओवरव्यू दोबारा देख लेते हैं अपनी क्लास का। जनाब अली, आज की क्लास में हमने क्या क्या चीजें पढ़ी, ठीक है। आज की क्लास में सबसे पहले Overview ऑफ माइक्रोसॉफ्ट Excel, हमने माइक्रोसॉफ्ट Excel की पूरा ओवरव्यू चेक किया, ठीक है। ओवरव्यू में हमने इसको इंट्रोडक्शन देखी, इसकी हिस्ट्री देखी, किस तरह लोड करते हैं, ठीक है, उसका इंटरफेस देखा एक्सेल का, कितने रोज कॉलम्स होते हैं, ठीक है। उसके बाद हमने आपको पता है एक शीट बनाई, शीट बना के उस पर Total परसेंट Grade और मार्क्स का, और उसके बाद उसकी फॉर्मेटिंग किस तरह से करते हैं, वो सारी चीज़ें बताई। तो उम्मीद करता हूँ जनाब आज की क्लास आपको समझ में आएगी। इस क्लास से रिलेटेड अगर आपके माइंड में कोई भी क्वेश्चन, किसी तरह की भी क्यूरीज हो तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। मेरा व्हाट्सएप नंबर आपके पास अवेलेबल है, सुबह ग्यारह बजे से लेकर दिन के दो बजे तक मुझे कॉल कर सकते हैं। अगर ईमेल पे अगर कुछ पूछना चाहते हैं info dot Sir Sajid at Gmail dot com. Instagram पे भी इसका लिंक मैं इंशाल्लाह आपसे शेयर कर दूंगा, उस पर भी देख लीजिएगा। Sir Sajid Academy सर्च पे भी, ट्विटर पे भी Sir Sajid Academy आप सर्च करेंगे तो वहाँ पे भी आ जाएगा। फेसबुक पे सर साजिद लिखेंगे तो वहाँ पे भी इसका लिंक शेयर होगा, और obviously Sir Sajid Computer Academy YouTube पे लिखेंगे तो वहाँ पे भी ये वीडियो लोड होगी। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा जनाब, अपने दुआ में याद रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम।